हलो दोस्तों मैं हूं दीपक देवोतकाल और आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागेते भाईयों आज माँ को बताना जा रहे हैं सुकन्या सम्रद्धी योजना के बारे में अगर आपके घर में एक लड़की है और वो एक साथ दस साल की उमर की है तो आप भी खुलवा सकते हैं सुकन्या सम्रद्धी योजना में खाता इसमें क्या है कि भाईयों आपको 2500 रुपे से लेकर 1000 रुपे महीने जमा कराने होंगे और आपको मिलेंगे 6 लाग से उपर की रासी वो किस प्रकार मिलेंगी और क्या उसकी नियम और सर्ते हैं वो सारी जान करें हम आपको इस वीडियो में देंगे अगर आपको कोई भी क्यूस्टन हो सुकन्या सम्रद्धी योजना के बारे में तो आज आपका इस यूडियो में केलियर हो जाएगा और भैयों आपसे विंतफ्य वीडियो को जह जह सेर कर सक़े हैं वो भी इसका लाव उठासके सबस्फ़ीर हम बात करेंगे सकन्य सम्रद्धि योजना हे क्या देखो भाईो सकन्य सम्रद्धि योजना ए बचत खाता है जो के लड़कियों खुलॉय जाता है इसकी 500 रुपे से लेकर 1000 रुपे तक है ये खाता खुलो जाता है अगर आप बिलकुल ही गरीब है तो आप मातर 500, 500, 750 या 1000 रुपे से ये खाता खुल सकते हैं कोई टेंसल लेने वाड़ी बात नहीं है इसमें सबसे जादा ब्याज दियाता है जिसका 9.1 फिस्दी की ब्याज के दर से इसमें रुपिया मिलता है दरसल इसमें आप कैसे खाता खुलू है सबसे बड़ी बात ये है सुकण्य समर्दी योजना के तहित अकाउंट किसी गल्ड सैंड के नाम पर जलम नेले के 10 साल के अंदर कम से कम 500 रुपे से इस खाते को खोले जा सकता है चालू वित्य वर्स का अधिकतम 1.5 लाग रुपे इसमें जमाई कराया सकते हैं यानि कि भाईयो आप 500 रुपे से खाता खोल सकते हैं और एक साल में अगर आपको पर जादा रुपे हैं तो एक साल में आप 1.5 लाग रुपे तक का इस खाते में जमाई करवा सकते हैं कहां खुलेगा खाता दूसरी बात आप किसी भी बैंक में या पोस्ट ओपिस में सरकारी में ये खाता खुलवा सकते हैं आपको कोई दिक्कत होने वाले नहीं है आप किसी भी बैंक में ये खाता खुलवा सकते हैं कब तक चलाना होगा खाता जब तक लड़की की उम्र 21 साल नहीं हो जाती तब तक ये खाता चलता रहेगा लड़की की 21 साल उम्र होने पर आपका सारा रुपया बेंक का आपको दे देगा दूसरी बात लड़की की उम्र 18 साल जब हो जाती है तब आप इस खाते में से 50% रुपे लड़की की पढ़ाई के लिए या लड़की के आदे खर्चे के लिए लिकरवा सकते हो यानि कि आपको 14 साल तो इसमें रुपे भरना होता है अगर आप पहली साल में ही लड़की खाता खुलवाते हो तो आपको 14 साल तो रुपे भरना होगा और 18 साल में आप 10 रुपे निकलवा सकते हो अगर लड़की की साध्या आप एक्की साल के बाद कर रहे हो तो एक्की साल में आप पूरा रुपया इसका निकलवा सकते हो सुकन्य समर्द्य योजना खाता खोलने का अब क्या नियम हम आप बताते हैं खाता बच्ची के माता पिता या कानूनी अभिवायक द्वारा गल चायल्ड के नाम के उसके दस साल की उम्र से पहले खुले जा सकता है यानि कि लड़की की दस साल जब तक उम्र ना हो उससे पहले ही आप ये खाता खुलवा सकते हो इस नियम के मुताबित एक बच्ची के लिए एक ही खाता खोले जा सकता है दो खाते आप बच्ची की नाम से सुकन्य समर्दियोजना में नहीं खुलवा सकते हो इसके लिए कागजाद क्या क्या लगेंगे इसके लिए कोई खास कागजाद नहीं लेगेगा एक बच्चे का जनम प्रुमान पत्र लगेगा, एक आपका पैचान पत्र या आधार कार्ड जो मातरपिता को होता है, ये तीन डोकुमेंट सा आपका किसी भी बेंक में खाता खुल सकता है, कितनी रखम जमा गराने हैं, आप डहाई से लेका 1,000 रुपे तक रखम जमा करा सक करते हो तो आप ऐसा बी करवा शकते हो direct transfer ुगिए आपके खाते में से हर महीन रुपए आपके बेटी में बेटी के खाते में छले जाएंगे इस प्रकार की में यह प्राप yeah a check के कर आपर सकते हो कहां हम खाताifying आपके कर आप ऑगाते हैं अगर आप एक दिले से दूसरे जिले में कहिंदा ना आपकी जोब लग जाती है और आप जाड़कर जोब करने लगाते हो है तो यह खाता उसुदि तैंसरम करा सकते आसानी से आपको जो ट्रांसपर का सरबूत है वो दिना होगा कि हम यहां से फिक्स होकर इस जगे पर आगे हैं इस प्रकार आप अपना खाता वहाँ पर भी ट्रांसपर करवा सकते हो तो भाई यह तो हुई सारी जानकरी अब हम आपको बताते हैं देखो भाई अगर आप मिनिमम में एक हजार तीन हजार को आथे हो तो आप 6 लाग दुगना करते चला जाएं जितने हैं आप रूपे जमा कराते हो माने के चलो आप 1.5 रूपे प्रतिवर्ट जमा कराते हो तो आपको को क्रोड़ो मिराशी मिलेगी यानि कि आपके उपर एप उपनी बेटी के नाम पर कितना रूपे जमा करा सकते हो उसका ब्याज लगके आपको अच्छी रकम मिल जाती है उसकी साधी पर मिनिमम हम तो यह सोते हैं गरीब आदमी एक हजार रुपे जमा कराता है तो उसको शाड़े छहलाग रुपे मिलते हैं बहुत अच्छा खाता है अगर जिनके भी घर में एक साल से दस साल की लड़की यह बेटी है तो उसके नाम पर यह खाता जरूर खुलवा है क्योंगि थोड़ी थोड़ी रकम निकल जाती है बेटी की नाम और जब बेटी 21 साल की होती है और उसको साधी करनी होती है तो आपको एक साथ एक बड़ी रखम मिल जाएगी और आप उसका भिया असानी से कर सकते हो तो वाई यह थी हमारे वीडियो अगर इसके अलावे आपको कोई कमेंट हो अगर आपको अन्य जान करी चाहते हो तो आप कमेंट करके नीचे कमेंट बोक्स होता है उसमें कमेंट करके आप पूछ सकते हैं हम आपको उसका जवाब देंगे और वाइओं हम आप दिकर जान का जान करें ताकि हर घर हर गाउं के व्यक्ति का यह वीडियो पहुंचे और वह ऑपनी बेटी के लिए सुकन्य सम्रद हो सबसे पहले पोचेगा आपके पास वीडियो में आज की तरह भाई यो जै हिंद जै भारत